गुरुवार की शाम ताजनगरी बासियों के लिए एक बूरी खबर लेकर आई पद्मभूशन से सम्मानित और विख्यात कवी गोपाल दास नीरत जी का दिल्ली के एम्स में इलाज के दौरान निधन हो गया उनके निधन की खबर मिलते ही समूचे साहित्य और काव्य जगत में शोग की लहर दोड़ गई तो वही आगरा के गण्मान्य और बुद्धी जीवी लोगों ने उनके निधन पर दुख प्रकट किया गौरत लब है कि 17 जुलाई को उनकी तब्यद बिगणने के कारण आगरा दीवानी चौरा हस्थित लोटस अस्पताल के आई सिउ में उन्हें भरती कराया गया था हालात में सुधार होने के बाद उनको दिल्ली रेफर किया गया जानकारी के मताबित 17 जुलाई को स्वर्गिय गोपालदास जी ने सुबह नाश्ता किया था उसके बाद लगबग 9 बजे उनकी अच्छानक तब्यद भिगडी और डॉक्टर अनूपम शर्मा की देखरेक में लोटस अस्पताल में उन्हें भरती कराया गया था जा डॉक्टर ने उनके शरीर में इन्फेक्शन होने की जानकारी दी थी ICU में ट्रीटमेंट करने के बाद उनकी हालत में थोड़ा सुधार आया था जिसके बाद डॉक्टर ने उन्हें दिल्ली ले जाने की सला दी बताया जाता है कि जब पिछली बार गोपालदास जी की तबियत बिगडी थी तबी से ही शरीर में इन्फेक्शन फैलना शुरू हो गया था एम्स में भरती होने के बाद ट्रीटमेंट के दोरान कल देर शाम उनके निधन की खबर फैल गई स्वर्गे गोपालदास जी ने 94 वर्ष की आयू में अंतिम सास ली उनके निधन पर सापा के राश्ट्रे अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश याधव ने भी दुख जताते हुए अपने ट्विटर अकाउंट पर अशुरूप्रोंट शद्धान जली व्यक्त की